Cessation of LIBOR, complete transition, very very important. अगले दो मिनट बड़े जरूरी होने वाले हैं, ध्यान से सुनिएगा। RBI ने जो है LIBOR को खत्म कर दिया है, LIBOR LIBOR जो भी आप बोले। ये क्या होता है फुल फॉर्म से बोले तो London interbank offered rate. I am sure समझ नहीं आया होगा। आसान भाषा में इसको इस तरीके से समझ लीजिए कि दुनिया में जितने भी कोई भी मान लो कोई भी आ, आ, पैसों का लेना देना हो रहा है या कि कोई किसी को लोन में पैसा दे रहा है वगैरह वगैरह, उसका क्या इंटरेस्ट रेट होना चाहिए वो LIBOR के हिसाब से जो है डिसाइड होता था। ठीक है, ये लंदन इंटरबैंक है तो बेसिकली यहाँ का ही एक बैंक है जो इस को इस रेट को जो है डिसाइड करता था। बट हम लोग अब इसको यूज नहीं करते हैं। हम काफी सालों से जो भी इंटरेस्ट रेट्स डिसाइड करते थे हम इसके बेसिस पे करते थे, अब नहीं करते हैं। रीजन भी बताऊंगी, बट उससे पहले उससे पहले RBI ने ये बोला है कि हम जो है कंप्लीट ट्रांजिशन यानी हम एकदम बंद कर देंगे इसको यूज करना LIBOR को जुलाई एक 2023 से, याद रखिएगा। तो जितने भी कमर्शियल बैंक्स हैं, कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, एनबीएफसीज हैं, सबको एडवाइजरी जारी कर दी है कि सिर्फ जो है 30 जून में जो भी 30 या 31 डेट होती है, 30 31 तक आप यूज कर सकते हो। जुलाई 1 से आप LIBOR को, LIBOR के रेट को यूज नहीं कर सकते हो। तो इसकी जगह क्या करेंगे हम यूज, कोई तो ऑल्टरनेटिव दिया होगा, बिल्कुल ऑल्टरनेटिव दिया है RBI ने, और वो ऑल्टरनेटिव है हमारा S O F R M I M M I F O R. ये क्या है? SOFR यानी सिक्योर्ड ओवरनाइट फाइनेंसिंग रेट, और दूसरा है जी modified Mumbai interbank forward outright rate. Depth में जाने की जरूरत नहीं है, बाकी मैं इसको आपको समझाने वाली हूं क्या है, बट उसकी जगह LIBOR की जगह हमने अपने ये तो खुद के जो है ये रेट्स इंट्रोड्यूस कर दिए हैं। हमारी ही तरह बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जिन्होंने अपने खुद के इंटरेस्ट रेट इशू कर दिए हैं। ठीक है, सो ऐसे जो है बहुत सारे कंट्रीज कर रही हैं। वापस आना चाहूंगी, LIBOR को थोड़ा सा और समझाना चाहूंगी क्योंकि यहां से क्वेश्चन आ सकता है। LIBOR जो है आप यहां पर देख सकते हैं, ये एक जो है आप ये जो है यहां पर इसमें जो है पांच करेंसीज को या फिर आप बोल सकते हैं इसको जो है ध्यान में रखा जाता था, euro, Swiss franc, pound sterling, UK का, यूएस का डॉलर और जापान का येन। ठीक है, राइट। और यहां पर हाँ, सो ये आपको एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है जो याद रखनी है। इसमें जो है आपको जी, सो ये एक फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आप याद रखेंगे। अब क्वेश्चन आता है कि हमारे RBI ने इसको बैन क्यों किया? वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत सारे रिपोर्ट्स का ये कहना था कि 2008 में, 7-8 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था ना, उसके पीछे भी कहीं ना कहीं उसमें भी जो है LIBOR का इन्वॉल्वमेंट था, यानी इंटरेस्ट रेट को जानबूझ के घटाया बढ़ाया जाता था अपने फायदे के लिए, इसीलिए हमने उसको यूज करना बंद कर दिया है और उसी को हम जानते हैं LIBOR scandal के नाम से। तो उसी स्कैंडल को अभी RBI ने डेफिनेटली आप बोल सकते हो एक्सपोज किया है और अब हम LIBOR एनी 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 मोर हम नहीं उसको यूज करने वाले हैं। रीजन समझ आ गया कि वो स्कैंडल कर रहा था जी, अपने हिसाब से रेट को जो है बढ़ा रहा घटा रहा था, ठीक है, इसकी वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस जैसी सिचुएशन भी आ गई, इसलिए हम इसको यूज नहीं कर रहे। LIBOR और SOFR में डिफरेंस जान लेते हैं। LIBOR को तो हमने देख लिया है, ठीक है, यूके का था वो, ठीक है। SOFR की अगर हम बात करें तो ये जो है यूएस पे डिपेंड करता है, ये ज्यादा आप बोल सकते हो रिस्क फ्री है, ठीक है, और यहाँ पर जो है यूएस डॉलर ही इंक्लूड होता है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि पांच अलग-अलग करेंसीज इंक्लूड होती हैं, तो यहाँ पर चांसेस जो हैं ज़्यादा फ्रॉड होने के और ये सब होने के थोड़े कम हो जाते हैं, है ना, इसलिए हम अब इसको यूज करने वाले हैं। I hope आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए डेट याद रखिएगा।